परिचाए बच्चो, आज श्री कश्यप हमारे बीच हैं, जो आप लोगों को रैखिक प्रोग्रामन के बारे में कुछ पताएंगे प्रिया, रैखिक प्रोग्रामन क्या है? मैं नहीं जानती, यहां तक कि मैं तो पहली बार इस शब्द को सुन रही हूँ चलो, सुनते हैं सर इसके बारे में कुछ पता रहे हैं विद्यार्थियो, रैखिक प्रोग्रामिंग कुछ इस्तिती से संबंधित विभिन रैखिक असमिकाओं को लेने और उन परिस्तियों में सर्वश्रेश्ट मान को प्राप्त करने की प्रक्रिया है अवश्य, सामगरी और श्रम की सीमाओं को लेना और फिर उन परिस्तियों में अधिक्तम लाप लेने के लिए सर्वश्रेश्ट उत्पादन के स्थर को निर्धारित करना एक विश्रेश्ट उधारन होगा वास्तविक जीवन में रेकिक प्रोग्रामन गणित का एक बहुत बड़ा ही महतपून क्षेत्र का हिस्सा है जो अनुकूलन तकनीक कहलाता है यदि आप इस विशय में रुची रखते हैं तो मैं इसे आप लोगों को विस्तार में सिखा सकता हूँ हाँ सेर किर्पियां हमें सिखाएं ठीक है फिर शुरू करते हैं उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे रेकिक प्रोग्रामन की समस्या LPP को समझना समस्या के गणितिये सूत्री करण को जानना रेकिक प्रोग्रामन की समस्या के हल के लिए ग्राफिकल विधी को समझना कोनिये बिंदू विधी को समझना रेकिक प्रोग्रामन की समस्या के विभिन प्रकार को जानना रेकिक प्रोग्रामन में सम्मिलित शर्ते हैं उद्देशे फलन एक रैखिक प्रोग्रामन Z की समस्या में चरों का रैखिक प्रोग्रामन जिसे ईस्ट तम किया जाना है वो देशिफलन कहलाता है यहां एक रैखिक रूप का मतलब एक प्रकार की गणितिये अभिव्यक्ति है A1 X1 जमा A2 X2 जमा इत्यादी जमा A N X N तक जहां A1 A2 इत्यादी A N तक इस्थिरांख है X1 X2 इत्यादी X N तक चर है चर रैखिक प्रोग्रामन की समस्याओं में उत्पाद, सेवाएं, परियोजनाएं आदी दिये गए सीमित संसाधनों का साजा करने के लिए एक दूसरे के साथ प्रतिसपर्दी हैं चर या निरणे चर कहलाती हैं स्थिरांख चरों को गैर रनात्मक मानों को बनाए रखना जरूरी है क्योंकि भौतिक मात्राओं के रनात्मक मान एक असंभव इस्थिती है रैकिक प्रोग्रामन समस्या LPP एक रैकिक प्रोग्रामन समस्या वो समस्या है जिसमें हम रैकिक अभिव्यक्ती के अधिक्तम या नियूनतम मानों को ग्याद करते हैं AX जमा BY जमा CZ जमा इत्यादी इसके रूप की रैखिक बाधाओं की संख्या क्या धीन उद्देश फ़रन कहलाता है AX जमा BY जमा CZ जमा इत्यादी N से छोटा या बराबर है अध्वा AX जमा BY जमा CZ जमा इत्यादी N से बड़ा या बराबर है उद्देश फ़रन का अधिक्तम अध्वा नियूनतम मान इस्ट तम मान कहलाता है तथा XYZ इत्यादी के मानों का संग्रह जो इस्ट तम मान देता है एक इस्ट तम हल होता है चर XYZ इत्यादी निर्णे चर कहलाते हैं समस्याओं का गणितिये निरूपन एक गणितिये मौडल के रूप में रैखिक प्रोग्रामन समस्या के सूत्री करण में दिये गए महतपून खदम सम्मिलित होते हैं चरण एक निर्धारित किये चाने के लिए निर्णे चर को पहचानिये तथा बीजिये प्रतीकों की द्रिष्टी में उन्हें व्यक्त कीजिये जैसे X1, X2 इत्यादी चरण तो दी गई समस्या में सभी सीमाओं को पहचानिये तथा उपर परिभाशित निर्णे चर के संदर्भ में रैखिये समीकरण या आसमानताओं के रूप में उन्हें व्यक्त कीजिये चरण तीन ईष्टाम अधिकतम अथवा नियुनतम किये जाने वाले उधेश को पहचानिये तथा उपर परिभाशित निरणेंचर के एक रैखिये फलन के रूप में उन्हें व्यक्त कीजिए. उधारण एक खुद्रा व्यापारी A तथा B प्रकार के ट्रांजिस्टर रेडियो सेटों को खरीदना चाता है. प्रतेक A प्रकार के सेट की लागत 360 रुपे तथा प्रतेक B प्रकार के सेट की लागत 240 रुपे है. खुद्राव्यपारी जानता है की वो बीच से अधिक सेट नहीं बेच सकता, इसलिए वो बीच से अधिक सेट नहीं खरीदना चाता है, तथा वो 5760 रुपई से अधिक का भुगतान नहीं कर सकता है. उसे उम्मीद है कि A प्रकार के प्रतेक सेट के लिए उसे पचास रुपए का तथा B प्रकार के प्रतेक सेट के लिए उसे चालीस रुपए का लाब मिलेगा अधिक तमलाब प्राप्त करने के लिए रैखिक प्रोग्रामन समस्या के रूप में समस्या का सूत्री करण कीजिए हल मान लीजिये कि खुदरावे अपारी A प्रकार के X1 सेट तथा B प्रकार के X2 सेटों को खरीता है जोंकि प्रतेख प्रकार के सेटों की संक्या धनात्मक है इसलिए X1 शोने से बड़ा या पराबर है इसे समी करण एक से चिन्हित करें X2 शोने से बड़ा या पराबर है इसे समी करण दो से चिन्हित करें इसके अतरिक्त A प्रकार के X1 सेटों की लागत तथा B प्रकार के X2 सेटों की लागत है 360X1 जमा 240X2 तथा ये 5760 रुपए के बराबर या कम होनी चाहिए अर्थात 360X1 जमा 240X2 5760 से छोटा या बराबर है या 3X1 जमा 2X2 48 से छोटा या बराबर है इसे समी करण 3 से चिनित करें आगे दोनों प्रकार के सेटों की संख्या 20 से अधिक नहीं होनी चाहिए इसलिए X1 जमा X2 20 से छोटा या बराबर है इसे समी करण 4 से चिनित करें चोकि कुल लाब A प्रकार के X1 सेट तथा B प्रकार के X2 सेटों की बिक्री से वियुत्पन लाब है इसलिए खुद्रा व्यापारी A प्रकार के X1 सेटों से 50 रुपए तथा B प्रकार के X2 सेटों से 40 रुपए का लाब कमाता है अता कुल लाब निम्न द्वारा दिया जाता है Z पराबर 50 X1 जमा 40 X2 इसे समी करण 5 से चिनित करें अताह दी गई रैखिक प्रोग्रामन समस्या का गणितिय सूत्री करण निम्न प्रकार है एक रहखिक असमीका के हल्सेट का आरेखन समीका को असमीका में बदलने से प्राप्ट सरल रेखा का आरेख बनाईगे परिक्षण बिंदु का चैन कीजिये जो रेखा पर ना हो यदि रेखा अपने मूल से होकर ना गुज़रे तब 000 एक अच्छा चैन होगा तथा यदि रेखा अपने मूल से होकर गुजरती है, तब किसी अक्ष पर इस्थेद बिंदू का चयन एक अच्छा चयन होगा। यदि परिक्षण बिंदू असमीका को संतुष्ट करता है, तब सेटों का हल परिक्षण बिंदू के रूप में रेखा के समान पक्षवाला सुसंगत क्षेत्र होता है। अन्निथा ये रेखा के दूसरी तरफ का क्षेत्र होता है। किसी भी स्थिति में हल क्षेत्र को प्रक के लिए 3x घटा 4y 12 से छोटा यहां परावर है। सर्व प्रतम रेखा 3x घटा 4y बरावर 12 का आरेक बनाएं। फिर परीक्षण बिंदू के रूप में मूल बिंदूओं 0-0 का चैन करें क्यूंकि यह रेखा पर नहीं है। असमानता में x बरावर 0y बरावर 0 प्रतिस्थापन करने पर 3-0 घटा 4-0 बारा से छोटा यहां परावर है। चुकि यह एक सत्तिकतन है, 0-0 हल सेट में है, तब 0-0 बिंदू के रूप में हल सेट सभी बिंदूओं का हल सेट है। इस क्षेत्र को छोड़ दिया गया है जबकि छायांकित क्षेत्र व्यवरोधित है। रैखिक प्रोग्रामन समस्याओं को हल करने की आलेखिये विधी। सुसंगत क्षेत्र सुसंगत क्षेत्र का निर्धारण रैखिक असमिकाओं के एक संग्रह द्वारा किया जाता है। ये उन अंकों का संग्रह होता है जो सभी असमिकाओं को संतुष्ट करते हैं। दूचरों में रैखिक असमिकाओं के एक संग्रह द्वारा निर्धारित सुसंगत क्षेत्र का आरेखन करना। सम्तल के अंचाहे हिस्सों को चायांकित करते हुए उसी आलेक पर प्रतेक असमिकाद्वारा निर्धारित क्षेत्र का आरेखन कीजिए। आरेखन के बाद जो क्षेत्र चायांकित नहीं है वही सुसंगत क्षेत्र होगा। उधारन आसमिकाओं के निम्न संग्रह के लिए सुसंगत क्षेत्र दिखाया गया। वह क्षेत्र है जो चायांकित नहीं है। रेकिक प्रोग्रामन समस्याओं को हल करने की आलीख ये विधी दो अग्यातों में रेकिक प्रोग्रामन समस्याओं को हल करने के लिए आलेख ये विधी है। सुसंगत क्षेत्र का आलेख बनाईए। कौनिये बिंदु के निर्देशांकों की करना कीजिए। इस्टतम मान कौन देता है ये देखने के लिए कौनिये बिंदु के निर्देशांकों को वो देश फलन में प्रतिस्थापित कीजिए। यदि सुसंगत क्षेत्र सीमित है तब ये विधी घ्रामक हो सकती है। इस्टतम हल हमेशा अस्तित्व में होता है जब सुसंगत क्षेत्र सीमित होता है लेकिन हल अस्तित्व भी हो सकता है और नहीं भी जब सुसंगत क्षेत्र असीमित होता है। प्रमय, दी गई प्रमय रहकिक प्रोग्रामन समस्याओं को हल करने में मूल भूत हैं प्रमय एक, माना कि आर रहकिक प्रोग्रामन समस्या के लिए सुसंगत क्षेद्र उत्तल बहुभुज है तथा मान लिजिए कि Z पराबर AX जमा BY उद्देश फलन है, तो जब Z का मान इस्टतम, अधिकतम या निवनतम हो, जहां X तथा Y रहकिक असमिकाओं से वर्णित व्यवरोधों के अधीन है, तब ये इस्टतम मान सुसंगत क्षेद्र के कौन ये बिंदु पर होने चाहिए प्रमय दो, माना की आर रहकिक प्रोग्रामन समस्या के लिए सुसंगत क्षेद्र है, तथा मान लिजिए कि Z पराबर AX जमा BY उद्देश फलन है, यदि आर सीमित है, तब उद्देश फलन Z का मान आर पर अधिकतम और निवनतम दोनों होता है, तथा ये सभी आर के एक कौ कौन ये बिंदू विधी, विधी में दिये गए चरण समलिध है, एक, रहकिक प्रोग्रामन का सुसंगत क्षेद्र ग्याद कीजिए, तथा इसके कौन ये बिंदू यानि शीर्ष को उस बिंदू पर रेखाओं के प्रतिछेदक के दू समिकर्णों को या तो निरीक्षन द्वारा या हल करके ग्याद कीजिए, दो, प्रतिक कोन ये बिंदू पर उद्देश फलन Z पराबर AX जमा BY का मुल्यांकन कीजिए, मालिजे M तथा M क्रमशह इन बिंदूं के अधिक्तम और निवनतम मानों को दर्शादे हैं, तीन, प्रतम, जब सुसंगत क्षेत्र सी मे तब M तथा M, Z के अधिक्तम और निवनतम मानों होते हैं, दो, दिये, यदी सुसंगत क्षेत्र असी मिथो तब का M, Z का अधिक्तम मानों होता है, तथा दर्शाया जाता है कि क्या असमी करन त्वारा निर्धारित परिनामी खुला अर्थतल जो AX जमा BY M से बढ़ा है, कोई उभेनिष्ट बिंदू रखता है, अनिथा Z का मानों अधिक्तम नहीं होता है, खा इसी प्रकार M, Z का अधिक्तम मानों होता है, तथा दर्शाया जाता है कि क्या असमी करन त्वारा निर्धारित परिनामी खुला अर्थतल AX जमा BY M से छोटा है, सुसंगत क्षेत्र क के साथ कोई उभेनिष्ट बिंदू रखता है, अनिथा Z का मानों निवनतम नहीं होता है, रहकेक प्रोग्रामन समस्या का उधारण, उधारण, रहकेक प्रोग्रामन समस्या को आलेखिये विधी द्वारा हल कीजिए, अधिक्तम करने के लिए Z पराबर 3X जमा 4Y, व्यवर X बड़ा या बराबर है, शून से, Y बड़ा या बराबर है, शून से, हल, सुसंगत इक्षित्र को दी गई आकरिती में, व्यवरोध X जमा Y, 4 से छोटा या बराबर है, X शून से बड़ा या बराबर है, Y शून से बड़ा या बराबर है, इसके द्वारा ग्यात किया जात सुसंगत क्षित्र के कोनिय बिंदू O, 00, A, 40 तथा B, 004 हैं, इन बिंदूों पर Z निमने लिखित है, अतैव B, 004 पर Z का अधिक्तम्मान सुला है. रेकिक प्रोग्रामन समस्या के उधारण, उधारण, रेकिक प्रोग्रामन समस्या को आलेखिये विधी से हल कीजिए. नियुनितम करने के लिए Z पराबर 3X जमा 5Y इस तरह से की X जमा 3Y बड़ा या पराबर है 3 से X जमा Y बड़ा या पराबर है 2 से X Y बड़ा या पराबर है 0 से हल, सुसंगत क्षित्र को निकाई के निम्न व्यवरोद द्वारा निर्धारित किया जाता है, जो इस प्रकार है ये देखा जा सकता है कि सुसंगत क्षित्र हसीमित होता है सुसंगत क्षित्र के कोनिय बिंदू? A. 3.9, B. 3.2, 1.2, C. 0.2 है इन कोनिय बिंदूं पर Z का मान इस प्रकार है चुकि सुसंगत क्षित्र असीमित है, अतेव Z का अधिक तमान साथ हो सकता है और नहीं भी इसके लिए हम असमी का 3X जमा 5Y, 7 से छूटा है का ग्राफ खीशते हैं तथा जांच करते हैं कि क्या असमी करण द्वारा निर्धारित परिणामी खुला अर्थितल सुसंगत क्षित्र के साथ कोई उभेनिष्ट बिंदू रखता है अत्वा नहीं ये देखा जा सकता है कि सुसंगत क्षित्र में 3X जमा 5Y, 7 से छूटा है के साथ कोई भी बिंदू समान नहीं है अत्यव, 3 बटे 2, 1 बटे 2 पर Z का नियूनतमान साथ है रैकिक प्रोग्रामन समस्याओं के विभिन प्रकार उत्पादन समंधी समस्याओं इन समस्याओं में हम निर्धारित करते हैं कि विभिन उत्पादनों की इकाईयों के नग बनाने तथा एक फर्मत्वारा बेचे जाने में एक निश्चित जन शक्ती, मशीन के घंटे, प्रती इकाई उत्पादन के श्रम के घंटे, प्रती इकाई माल भंडारन कोदा मादी को दृष्टी में रखते हुए अधिक्तम लाब कमाया जा सके। चलो इसे बेटर धंग से समझने के लिए एक उधारन लेते हैं। जबकि B प्रकार के पेंच के संकुल का निर्मान करने के लिए 148 मशीन 6 मिनट तथा हस्तचालित मशीन 3 मिनट लेती हैं। प्रती एक मशीन किसी भी दिन अधिक्तम 4 घंटे के लिए उपलब्द होती है। निर्मान करता 7 रुपए के लाप पर A पेंचों का एक संकुल तथा 10 रुपए के लाप पर B पेंचों का एक संकुल बेच सकता है। ये मानते हुए कि वो उसके द्वारा विनिर में सभी पेंचों को बेच सकता है। कारखानी के मालिक को प्रति दिन प्रति एक प्रकार के कितने संकुलों का निर्माण करना चाहिए ताकि अधिक्तम लाप कमाया जा सके। अधिक्तम लाप ग्याद कीजिए। हल, मानलीजे कि कारखा는 प्रति दिन एप्रकार के एक्स पेंचों का तथा बी प्रकार के वाई पेंचों का निर्माण करता है। अतैव X 0 से बड़ा या पराबर है तथा Y 0 से बड़ा या पराबर है. दी गई जानकारी को तालिका में निमनानुसार संकलित किया जा सकता है. A पेचों के एक संकुल पर लाब 7 रुपे है तथा B 5 के एक संकुल पर लाब 10 रुपे है. अतेव व्यावरोध निम्न है कुलाब Z पराबर 7X जमा 10Y दी गई समस्या का गणितिय सूत्री करण इस प्रकार है अधिक्तम के लिए Z पराबर 7X जमा 10Y इसे समी करण एक से चिनित करें व्यावरोध के अधीन 4X जमा 6Y छोटा या पराबर है 240 से इसे समी करण 2 से चिनित करें 6X जमा 3Y छोटा या पराबर है 240 से इसे समी करण 3 से चिनित करें XY 0 से बड़ा या पराबर है इसे समी करण 4 से चिनित करें निकाय के व्यवरोद द्वारा निर्धारित सुसंगत ख्षेत्र इस प्रकार दिया जाता है कौनिय बिंदू A, 40-0, B, 30-20 तथा C, 0-40 है इन कौनिय बिंदूओं पर Z के मान निम्न नुसार है 30-20 पर Z का अधिकता मान 410 है इस प्रकार कारखाने को 410 रुपए का अधिकतम लाब प्राप्त करने के लिए A-5 के 30 संकुलों का तथा B-5 के 20 संकुलों का उत्पादन करना चाहिए रैकिक प्रोग्रामन समस्याओं के विभिन प्रकार आहार सम्मंधी समस्याएं इन समस्याओं में हम विभिन प्रकार के घटक या पोशक तत्वों की मात्रा निर्धारित करते हैं जिन्हें आहार में सम्मिलित किया जाना चाहिए, ताकि वांशित आहार की लागत को कम किया जा सके, ताकि घटक या पोशक तत्वों की निश्चित निवनतम मात्रा सम्मिलित की जा सके. उधारण मिश्रन की निवनतम लागत ग्यात कीजे हल मानकी मिश्रन में भोश्जे P के X किलोग्राम तथा भोश्जे Q के Y किलोग्राम सम्मिलित हैं. अतैव, X 0 से बड़ा है या बराबर है तथा Y 0 से बड़ा है या बराबर है। दी गई जानकारी को निम्न तालिका में सम्मिलित किया जा सकता है। मिश्रन में कम से कम विटामिन A के 8 तथा विटामिन B के 11 मातरक सम्मिलित होने चाहिए। अतैव, निम्न फ्यवरोद प्राप्त होते हैं। 3X जमा 4Y 8 से बड़ा या बराबर है। 5X जमा 2Y 11 से बड़ा है या बराबर है। भुजे खरीदने का कुलमूले Z है। Z बराबर 60X जमा 80Y। दी गई समस्या का गणितिय सूत्री करण निम्न लिखित है। कम करने के लिए Z बराबर 60X जमा 80Y। इसे समिकरण 1 से चिनहित करें। व्यारोधूं के अंतरगत 3X जमा 4Y 8 से बड़ा है या बराबर है। इसे समिकरण 2 से चिनहित करें। 5X जमा 2Y 11 से बड़ा है या बराबर है। इसे समिकरण 3 से चिनहित करें। X, Y, 0 से बड़ा है या बराबर है, इसे समीकरण 4 से चिन्हित करें। निकाई के व्यवरोधुं द्वारा ताप्त सुसंगत क्षित्र निम्ननुसार है। ये देखा जा सकता है कि सुसंगत क्षित्र आपरीबध है। सुसंगत ख्षित्र के कोनिय बिंदू निम्न है इन कोनिय बिंदूओं पर Z का मान निम्न नुसार है जोकी सुसंगत ख्षित्र आपरीबद है अतैव Z का नियुनतम मान 160 हो सकता है और नहीं भी इसके लिए हम निम्न लिखिद असमिका का आलेक खीशते हैं 60X जमा 80Y 160 से छोटा है अत्वा 3X जमा 4Y 8 से छोटा है तथा जांच करते हैं कि क्या असमिकरण द्वारा निर्धारित परिणामी खुला अर्धितल सुसंगत ख्षित्र के साथ कोई उभेनिष्ट बिंदू रखता है ये देखा गया है कि सुसंगत ख्षित्र 3X जमा 4Y 8 से छोटा है इसके साथ कोई उभेनिष्ट बिंदू रखता है अत्यव निम्न बिंदूओं के जोडने वाले रेका खंड पर मिश्रन का निवनत मोल एक सो साथ रुपे होगा परिवहन सम्बंदी समस्याएं इस प्रकार की समस्याओं में हम विभेनिस्थानों परिस्थित सैंत्रों, कारखानों से विभेनिबाजारों की और एक उत्वात का परिवहन करने के उदेश से एक परिवहन सूझी निर्धारित करते हैं उधारण दो अन्य भंडारों A और B की भंडारंग शमता क्रमशा 100 कुंटल और 50 कुंटल है उन्हें तीन राशन की दुकानों D, E और F पर अन्य उपलब्द कराना पड़ता है जिनकी आविशक्ताएं क्रमशा 60, 50 और 40 कुंटल है भंडारों से दुकानों का प्रती कुंटल परिवहन वे निम्नसारणी के अनुसार है परिवहन वे के नियुनतमी करण के लिए आपुर्ती का परिवहन कैसे किया जाए नियुनतम परिवहन मोले क्या है हल माना की अन्य भंडार A दुकानों D तथा E के लिए क्रमशा X तथा Y कुंटल अन्य की आप पूर्ती करता है तब दुकान F के लिए 100 घटा X घटा Y की आप पूर्ती की जाएगी दुकान D की आविशकता 60 कुंटल है, चुंकि अन्य भंडार A से X कुंटल का परिवहन किया गया है, अतैव 6 अन्य भंडार B से 60 घटा X कुंटल का परिवहन किया जाएगा इस प्रकार अन्य भंडार B से दुकानों E तथा F के लिए क्रमशा 50 घटा Y कुंटल तथा 40 घटा 100 घटा X घटा Y बराबर X जमावाई घटा 60 कुंटल अन्य का भंडारण किया जाएगा दी गई समस्या को रेका चुद्र के द्वारा प्रदशित किया जा सकता है कुल परिवहन मूले Z निम्ननुसार दिया जा सकता है दी गई समस्या का सूत्री करण निम्ननुसार किया जा सकता है नियून करने के लिए Z बराबर 2.5X जमाँ 1.5Y जमाँ 410 इसे समी करण एक से चिनहित करें अव्यावरोधों के अधीन निम्ने हैं निकाय के व्यावरोधों द्वारा प्राब्त सुसंगत शेत्र निम्ननुसार है कुनिय बिंदू A, 60.00, B, 60.40, C, 50.50 तथा D, 10.50 हैं इन कुनिय बिंदू पर Z के मान निम्ननुसार हैं दस पचास पर Z का निम्नतम मान पांसव दस हैं इस प्रकार A से दुकानों D, E तथा F में परिवान अन्न की मात्रा क्रमशा 10 कुंटल, 50 कुंटल तथा 40 कुंटल है एवं B से दुकानों D, E तथा F में परिवान अन्न की मात्रा क्रमशा 50 कुंटल, 0 कुंटल तथा 0 कुंटल है क्या आप जानते हैं, रेकिक प्रोग्रामन के क्षित्र में प्रथम प्रोग्रामन का सुत्रापात रूसी गणितक के एल केंटोरोविच तथा अमेरीकी अर्थिशास्त्री एफ एल हिचकोक ने सन 1940 में किया, दोनोंने सुतंत्र रूप से कारे किया, इस प्रोग्रामन को परिवहन समस्या के नाम से जहना गया सन 1947 में जी बी डेंट जिग ने एक दक्षता पून विधी जो सिंप्लेक्स विधी के नाम से प्रस्षित है उसका सुझाव दिया, जो रैकिक प्रोग्रामन समस्याओं को सीमित प्रक्रमों में हल करने की सशक्त विधी है सारा अंश आईए हमने जो कुछ भी सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं एक रैकिक प्रोग्रामन समस्याओं वो समस्याओं है जो इन शर्तों के अधीन कई जरों के रैकिये फ्लन वो देश्य फ्लन कहलाता है के इश्टतम मान अधिकतम अथवान्यूनतम ग्याद करने से संबंदित है इसमें चर गैर रणात्मक होते हैं तथा रैकिक आसमिकाओं के एक सेट रैकिक अव्यवरोध कहलाता है उसको संतुष्ट करता है चरों को नर्णे चर तथा गैर रणात्मक चर भी कहा जाता है कुछ महतपून रैकिक प्रोग्रामन समस्याएं हैं आहार संबंधी समस्याएं उतपादन संबंधी समस्याएं और परिवहन संबंधी समस्याएं एक रैखिक प्रोग्रामन समस्या के गैर रिनात्मक व्यावरोधों जहां X, Y, 0 से बड़े हैं, समेत सभी व्यावरोधों के द्वारा निर्धारित उभैनिस्ट क्षेक्त्र समस्या का सुसंगत क्षेत्र अथवा हल क्षेत्र कहलाता है। सुसंगत क्षेत्र के भीतर तथा सुसंगत क्षेत्र पर बिन्दू व्यावरोध के सुसंगत हल को प्रदाशित करते हैं। सुसंगत क्षेत्र के बाहर कोई बिन्दू व्यावरोध का असंगत हल होता है। सुसंगत क्षित्र में कोई बिंदू जो उद्देश भलन का इस्टतम मान अधिक्तम अथवा निवनतम देता है इस्टतम हल कहलाता है यदि इस्टतम क्षित्र आपरिबद्ध है तब अधिक्तम तथा निवनतम अस्तित्व में नहीं हो सकता है किन्तु यदि ये अस्तित्व में है तब इसे आर के एक कौनिय बिंदू पर होना चाहिए रैखिये प्रोग्रामन समस्या के हलकी कौनिय बिंदू विधी में निनलिकित चरण समलित है रेखिक प्रोग्रामा समस्या का सुसंगत ख्षेत्र ग्याद कीजिए तथा इसके कौनिय बिंदू का निर्धारण कीजिए प्रते कौनिय बिंदू पर उद्देश बिंदू Z पराबर AX जमा BY का मान ग्याद कीजिए माना की M तथा M इन बिंदूँ पर क्रम्शा अधिक्तम और निवनतम मान हैं यदी सुसंगत क्षेत्र परिबद है तब M तथा M उद्देश ब्हलन के क्रम्शा अधिक्तम और निवनतम मान हैं यदी सुसंगत क्षेत्र आपरिबद है तब M उद्देश ब्हलन का अधिक्तम मान होता है तथा दर्शाया जाता है कि क्या असमी करन द्वारा निर्धारित परिडामी खुला अर्धितल AX जमा BY M से बड़ा है सुसंगत क्षेत्र के साथ कोई उभेनिष्ट बिंदू रखता है अनिता Z का मान अधिक्तम नहीं होता है इसी प्रकार M उद्देश ब्हलन का निवनतम मान होता है तथा दर्शाया जाता है कि क्या असमी करन द्वारा निर्धारित परिणामी खुला अर्धितल AX जमा BY M स से छोटा है सुसंगत क्षेत्र के साथ कोई उभेनिष्ट बिंदू रखता है अनिता Z का मान निवनतम नहीं होता है यदि सुसंगत क्षेत्र के कोन ये बिंदू दोनों एक ही प्रकार के इस्ट तमहल हैं अर्थाथ दोनों एक ही अधिकतम तथा निवनतम बनाएं तब इन दोनों बिंदूओं को मिलाने वाले रेखाखंड पर कोई बिंदू भी उसी प्रकार का इस्ट तमहल होता है कर दोनों बाद सुमर माने यदिए बिंदू है